Welcome to exam Vivechna. तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे हिंदी साहित्य के Mock Test 2 के बारे में। इससे पहले हमने एक मॉक टेस्ट को डिस्कस कर लिया है, अगर अभी तक आपने उसे नहीं देखा है तो आप उसे भी देख सकते हो। जो ये मॉक टेस्ट यह भी रहेगा आदिकाल से संबंधित। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। हाँ दोस्तों, बता दूं, अगर वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगती है तो इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर जो पहला प्रश्न पूछा गया है यह है प्रश्न एक, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी द्वारा रचित हिंदी साहित्य का आदिकाल का प्रकाशन वर्ष क्या है? तो यहाँ पर जो सही विकल्प रहेगा तो वो हो जाएगा विकल्प डी, उन्नीस सौ बावन। तो सबसे पहले आपको याद रखना है कि जो हिंदी साहित्य का आदिकाल किसकी आलोचनात्मक पुस्तक है, तो ये हो जाएगी आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी की, और इसका प्रकाशन वर्ष क्या है उन्नीस सौ बावन। हाँ दोस्तों, अगर आपको प्रश्न के उत्तर आते हैं तो आप हमारे प्रश्न के साथ साथ भी अपने उत्तर को कमेंट बॉक्स में दे सकते हो। अगला प्रश्न है दो, निम्न में से किस आलोचक ने अपने ग्रंथ में संधिकाल से लेकर भक्तिकाल, जिसका समय था छह सौ तिरानवे से लेकर सोलह सौ तिरानवे ईस्वी तक का ही जिक्र किया है? तो यहाँ पर आप अपने सही उत्तर को दे सकते हो। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर विकल्प बी, रामकुमार वर्मा। तो जो रामकुमार वर्मा थे, इन्होंने अपने इतिहास ग्रंथ को संधि काल से लेकर भक्ति काल तक ही वर्णित किया है, और जिसका समय है छह सौ तिरानवे ईस्वी से लेकर सोलह सौ तिरानवे ईस्वी। अगला क्वेश्चन है तीन, इसमें पूछा गया है हिंदी साहित्य का आधा इतिहास, इसके रचनाकार होंगे सुमन राजे, का प्रकाशित वर्ष क्या है? तो यहाँ पर जो सही विकल्प रहेगा तो वो हो जाएगा विकल्प तीन, दो हज़ार तीन। अगला जो क्वेश्चन है यहाँ पर, इसमें पूछा गया है जॉर्ज ग्रियर्सन ने अपने इतिहास ग्रंथ जिसका नाम है the modern vernacular literature of Hindustan और इसका प्रकाशन वर्ष है अठारह सौ अठासी ईस्वी में चारण काल की समय सीमा क्या रखी है? तो जो चारण काल की समय सीमा रखी है जॉर्ज ग्रियर्सन के द्वारा, तो ये होगी आपकी बी, सात सौ से लेकर तेरह सौ ईस्वी तक। तो यहाँ पर आपसे दो तीन प्रश्न बन सकते हैं सीधे सीधे। पहला जो प्रश्न बनता है तो वो है the modern vernacular literature of Hindustan, इसके रचनाकार कौन है? तो ये हैं जॉर्ज ग्रियर्सन। उसके पश्चात है the modern vernacular literature of Hindustan, इसका जो प्रकाशन वर्ष क्या है तो ये है अठारह सौ अठासी ईस्वी। तो चलिए अगला प्रश्न देखते हैं।
निम्न में से किस कवि को ग्रियर्सन ने चारण काल के अंतर्गत नहीं लिया है? तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जो जॉर्ज ग्रियर्सन है इन्होंने अपने आदिकाल में जब कवियों का वर्णन किया था उस समय इन्होंने नौ कवियों को लिया है। तो उसी से संबंधित ये प्रश्न है, निम्न में से किस कवि को ग्रियर्सन ने चारण काल के अंतर्गत नहीं लिया है? तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा तो वो हो जाएगा विकल्प सी, अमीर खुसरो। बाकी जो पुष्य कवि है, अनन्य दास है, जोधराज है, इन तीनों को ही ग्रियर्सन ने अपने चारण काल के अंतर्गत लिया है। अगला प्रश्न है छः, डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने आदिकाल के लिए क्या नाम दिया है? तो सबसे पहले तो मैं आपको एक प्रश्न दे देता हूं, आपको बताना है कि जो डॉक्टर रामकुमार वर्मा की आलोचनात्मक हिंदी साहित्य की पुस्तक है उसका क्या नाम है, उसका नाम आपको बताना है। इसके पश्चात प्रश्न को देखते हैं, डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने आदिकाल के लिए क्या नाम दिया है? तो यहाँ पर जो छः होगा इसका सही विकल्प हो जाएगा संधि काल और चारण काल। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट प्रश्न है यह। अगला क्वेश्चन देखते हैं, यह है सात। इसमें पूछा गया है मोहन अवस्थी और सुमन राजे ने आदिकाल के लिए क्या नाम दिया है? तो दोस्तों ये प्रश्न तो अभी आरपीएससी की परीक्षा में पूछा गया था। इसमें पूछा गया था कि मोहन अवस्थी ने आदिकाल के लिए क्या नाम दिया था, तो ये हो जाएगा विकल्प सी, आधार काल। इसी के साथ सुमन राजे ने भी आदिकाल को आधार काल नाम दिया है। अगला प्रश्न है आठ, इसमें पूछा गया है सिद्धों की उद्धृत रचनाओं की भाषा देशभाषा मिश्रित अपभ्रंश या पुरानी हिंदी की काव्य भाषा है। आदिकाल के लिए ये कथन किसका है? तो जो ये कथन आदिकाल के लिए होगा तो ये हो जाएगा आचार्य रामचंद्र शुक्ल का। सही विकल्प यहाँ पर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तो ये है नौ, आदिकाल को अत्यधिक विरोधों एवं व्याघातों का युग किसने कहा? तो ये कहा था आपके हजारी प्रसाद द्विवेदी के द्वारा। नौ का सही विकल्प यहाँ पर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर दस, इसमें पूछा गया है पुरानी हिंदी जो कि अपभ्रंश है को प्राकृताभास हिंदी कहकर किसने पुकारा था? तो जो पुरानी हिंदी को प्राकृताभास हिंदी कहा था तो ये कहा गया था आपके आचार्य रामचंद्र शुक्ल के द्वारा। यहाँ पर दस का सही विकल्प डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है ग्यारह, जो जिन शासन भाषियु सो वही कहियुडु सारू, पंक्ति किसकी है? तो ये जो पंक्ति हो जाएगी आपकी देवसेन की, यहाँ पर सही विकल्प डी हो जाएगा। तो आपके लिए दूसरा प्रश्न है, आपने देवसेन की रचना के बारे में बताना है कि देवसेन की रचना कौन सी है जिसे हिंदी साहित्य की प्रथम रचना भी माना जाता है।
अगला क्वेश्चन है बारह, घोर अंधारे चंदमणि जिमी जो करी पंक्ति किसकी है? तो जो ये पंक्ति होगी यहाँ पर बारह, तो ये हो जाएगी आपकी सरहप्पा की पंक्ति। अगला क्वेश्चन है तेरह, काया तरुवर पंच बिडाल और भाव ना हुई अभाव ना जाई पंक्ति किसकी है? तो जो ये दोनों पंक्तियां हैं, काया तरुवर पंच बिडाल और भाव ना हुई अभाव ना जाई, तो ये पंक्ति किसकी हो जाएगी? तो ये पंक्तियां हो जाएगी आपकी लुईपा की। यहाँ पर सही विकल्प सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है चौदह, तो यहाँ पर दो तर्क या आप ये कह सकते हैं दो कथन दिए गए हैं आपके समक्ष। पहला कथन है हालो डोम्बी तो पुछमी सतभावे, पंक्ति डोम्बीपा की है। इसके पश्चात है गंगा जमुना माझे बही रे नाई, पंक्ति कन्हप्पा की है। तो यहाँ पर बताना है कि कौन सा विकल्प सही होगा। पहला जो विकल्प है एक और दो दोनों कथन सही हो जाएंगे। दूसरा है एक और दो दोनों कथन गलत हो जाएंगे। तीसरा है केवल एक कथन सही होगा और चौथा है केवल दो कथन सही होगा। तो आपको बताना है इसका सही उत्तर क्या होगा। तो जो चौदह का सही उत्तर होगा तो वो हो जाएगा आपका विकल्प बी, दोनों ही कथन गलत हो जाएंगे। तो जो पंक्ति है हालो डोम्बी तो पुछमी सद्भावे, तो ये कन्हप्पा की पंक्ति हो जाएगी। और जो दूसरी पंक्ति है गंगा जमुना माझे वही रे नाई, तो ये पंक्ति डोम्बीपा की हो जाएगी। तो याद रखिएगा पंक्तियां घुमा फिरा कर पूछी गई हैं। अगला क्वेश्चन है पंद्रह, पूछा गया है हिंदू बोलही दुरही निकार छोटे तुरुका भवकी मार। तो जो ये पंक्ति है किसकी है बताना है। तो ये पंक्ति हो जाएगी आपके विकल्प डी विद्यापति की। अगला जो क्वेश्चन यहाँ पर रहेगा तो वो है सोलह। इसमें पूछा गया है निम्न में से कौन सी योगिनी चौरासी सिद्धों में शामिल नहीं है? तो विकल्प में है मणिभद्रा, मेखलापा, आंडाल या कनपलापा। तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा तो वो हो जाएगा विकल्प सी आंडाल। आंडाल की जगह यहाँ पर आएगा लक्ष्मीकारा। कई बार ये प्रश्न भी पूछा जाता है कि जो चौरासी सिद्धों के अंतर्गत योगिनों की संख्या कितनी होगी? तो जो चौरासी सिद्धों के अंतर्गत योगिनों की संख्या हो जाएगी चार। एक है मणिभद्रा, दूसरी मेखलापा, तीसरी लक्ष्मीकारा और चौथी कनपलापा। अगला प्रश्न है सत्रह, इसमें पूछा गया है गोरखनाथ ने अपने ग्रंथ का प्रचार कहाँ पर किया था? तो जो गुरु गोरखनाथ थे नाथ संप्रदाय के प्रवर्तकों में इन्हें माना जाता है। तो इन्होंने अपने ग्रंथों का प्रचार या अपने धर्म का प्रचार किया था पूर्व पूर्वी भारत में, पश्चिमी भारत में, उत्तर भारत में या दक्षिण भारत में। तो यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा विकल्प बी पश्चिमी भारत में।
अगला क्वेश्चन है अठारह, इसमें पूछा गया है रिठणेमी चरियू और पौम चरियू किसकी रचनाएं हैं? तो विकल्प में हो जाएंगे सरहप्पा, शबरप्पा, स्वयंभू या पुष्पदंत। तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा तो वो हो जाएगा विकल्प स, स्वयंभू। स्वयंभू में यहाँ पर बिंदी आएगी। अगला क्वेश्चन है उन्नीस, निम्न में से किसे अपभ्रंश भाषा का वाल्मीकि तथा व्यास भी कहा जाता है? तो विकल्प में है आपके पुष्पदंत, हेमचंद्र, विद्यापति या स्वयंभू। तो जो अपभ्रंश का वाल्मीकि कहा जाता है तो ये वाल्मीकि और व्यास, तो ये कहा जाता है स्वयंभू को। यहाँ पर सही विकल्प डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है बीस, इसमें पूछा गया है स्वयंभू ने अपनी भाषा को डैश कहा है, तो बताना है कि जो रिक्त स्थान में क्या आएगा। विकल्प में होंगे पिशाच भाषा, अपभ्रंश भाषा, देशी भाषा या इनमें से कोई नहीं। तो बीस का सही विकल्प हो जाएगा सी, स्वयंभू ने अपनी भाषा को कहा है देशी भाषा। अगला क्वेश्चन है इक्कीस, तिरसठी महापुरुष अर्थात महापुराण, नई कुमार चरियू और जसहर चरियू किसकी रचनाएं हैं? विकल्प में है हेमचंद्र, स्वयंभू, पुष्पदंत या अब्दुल रहमान। तो सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पर स अर्थात पुष्पदंत। जो तिरसठी महापुरुष है या महापुराण है, नई कुमार चरियू है, जसहर चरियू है, ये तीनों ही रचनाएं पुष्पदंत की हो जाएंगी। अगला क्वेश्चन है बाईस, तो इसमें पूछा गया है मिश्र बंधु विनोद जिसका प्रकाशन हुआ था उन्नीस सौ तेरह के प्रथम संस्करण में आरंभिक काल जिसका समय है सात सौ से चौदह सौ चवालीस विक्रम के अंतर्गत कितने कवियों को स्थान दिया गया है? तो सीधे सीधे प्रश्न को बता देता हूँ। जो मिश्र बंधु विनोद है इसके प्रथम संस्करण में कितने कवियों को शामिल किया गया था आरंभिक काल के अंतर्गत? तो इसमें किया गया था उन्नीस कवियों को शामिल। सही विकल्प यहाँ पर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हिंदी का भभूति, भाखा की जड़, अभिमान मेरु, काव्य रत्नाकर, कविकुल तिलक आदि उपाधियों से कौन विभूषित थे? विकल्प में है पुष्पदंत, स्वयंभू, अब्दुल रहमान या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा विकल्प ए, पुष्पदंत। जो पुष्पदंत को भाखा की जड़ शिवसिंह सेंगर ने कहा था। तो आप देख सकते हैं एक ही प्रश्न में ना जाने आपको कितने ही प्रश्न बताए। अगला क्वेश्चन है चौबीस, इसमें पूछा गया है धनपाल बाकीपति राजमुंज के कवि सभारत्न थे जिन्हें मुंज के द्वारा डैश उपाधि दी थी। तो बताना है कि मुंज के द्वारा उन्हें कौन सी उपाधि प्रदान की गई थी। विकल्प में है भाखा का सिपाही, काव्य रत्नाकर, विरह गीतकार या सरस्वती। तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा तो वो हो जाएगा विकल्प डी, सरस्वती।
कई बार ये प्रश्न भी बन सकता है कि जो धनपाल थे किसके सवा रत्न थे, तो ये थे वाक्यपति राज मुंज के। अगला क्वेश्चन है पच्चीस, उपदेश रसायन रास के रचनाकार हैं। विकल्प में है धनपाल, पुष्पदंत, जिनदत्त सूरी या अब्दुल रहमान। तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा तो वो हो जाएगा विकल्प सी, जिनदत्त सूरी। जो उपदेश रसायन रास है इसका जो प्रकाशन वर्ष है ये ग्यारह सौ चौदह ईस्वी माना जाता है। अगला क्वेश्चन है छब्बीस, इसमें पूछा गया है भविष्यत कहा ग्रंथ के रचनाकार कौन हैं। तो जो भविष्यत कहा ग्रंथ के रचनाकार माने जाएंगे तो ये हो जाएंगे आपका विकल्प ए धनपाल। अगला क्वेश्चन है संदेश रासक जिसके रचनाकाल है अब्दुल रहमान किस प्रकार का काव्य है। तो जो संदेश रासक है बताना है चंपू काव्य है, महाकाव्य है, खंड काव्य है या इनमें से कोई नहीं। तो जो संदेश रासक होगा तो यह एक खंड काव्य है। जो संदेश रासक है एक प्रकार से वीर काव्य भी है जिसमें अब्दुल रहमान के द्वारा एक वियोगिनी का जिक्र किया गया है। यहाँ से एक सीधा सा प्रश्न ये भी बन जाएगा कि जो संदेश रासक है इसके रचनाकार कौन है, तो ये हो जाएंगे अब्दुल रहमान। इसे भी याद रखिएगा, यह प्रश्न भी बनता है। अगला क्वेश्चन है अट्ठाईस, परमात्मा प्रकाश और योगसार किसकी रचनाएं हैं। तो जो ये दो रचनाएं हैं परमात्मा प्रकाश और योगसार, बताना है ये किसकी रचनाएं हैं। विकल्प में है रामकवि, रामसिंह, जोयुंदु या कुमारपाल। तो ये दोनों ही रचनाएं हो जाएंगी जोयुंदु की। इनका समय छठी शताब्दी माना जाता है, इसे भी याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है उनतीस, निम्न में से किस रचना को आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने अपभ्रंश की रचना में शामिल नहीं किया है। विकल्प में हो जाएंगे खुमान रासो, विजयपाल रासो, हमीर रासो या कीर्ति पताका। तो यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा विकल्प ए खुमान रासो। यहाँ पर खुमान रासो की जगह आएगा कीर्तिलता। तो जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल थे इन्होंने अपभ्रंश की रचनाओं में शामिल किया था विजयपाल रासो को, हमीर रासो को, कीर्ति पताका को और कीर्तिलता को। अगला और अंतिम प्रश्न है, कुमारपाल चरित और देशी नाम माला नामक रचनाएं किसकी हैं। तो जो दो, दो रचनाएं हैं कुमारपाल चरित और देशी नाममाला, तो ये दोनों रचनाएं बताना है किसकी हैं। विकल्प में है राम सिंह, हेमचंद्र, जोयुंदु। विकल्प डी में है हेमचंद्र और जोयुंदु, ये दोनों ही। तो जो सही उत्तर हो जाएगा तो वो हो जाएगा विकल्प बी हेमचंद्र। तो ठीक है दोस्तों, यहाँ पर हमारी वीडियो का समापन हो जाता है। आप लोग वीडियो के अंत तक बने रहे, इसका बहुत बहुत धन्यवाद।